हेलो एवरिवन, मैंने अकसर लोगों को कॉफी शॉप पे एक परफेट कॉफी ओडर करने के लिए स्ट्रगल करते देखाए कॉफी के नाम इतने कन्फ्यूजिंग होते हैं कि लोग समझ ही नहीं पाते कि कौन सी कॉफी ओडर करें तो अगर आप भी उन में से एक हैं तो ये वीडियो डेफिनेटली आपके लिए है इस वीडियो में मैं आपको डिफरेंट टाइप अफ कॉफी को एक्स्पेन करूंगी ताकि नेक्स टाइंग जब आप कॉफी शॉप पे जाएं तो अपने लिए एक परफेट कॉफी ओडर कर पाएं तो चलिए शुरू करते हैं आज की डिसकेशन सबसे पहले समझते हैं एस्प्रेसो क्या होता है एस्प्रेसो एक कंसेंट्रेटिट सोल्यूशन होता है कॉफी और वाटर का एस्प्रेसो शॉट नॉर्मली 30-35 ml का होता है इसका नाम जितना अच्छा है कॉफी उतनी ही जहर है इसकी क्वांटिटी पर डिपेंड करता है आपकी कॉफी का टेस्ट कैसा होगा और वो कितनी स्ट्रॉंग होगी अमेरिकानो एस्प्रेसो शॉट में ही अगर वाटर एड़ करके उसे डाइलूट कर दिया जाए तो वो बन जाती है अमेरिकानो वाटर एड़ करके एस्प्रेसो का हार्श टेस्ट थोड़ा नॉर्मल हो जाता है और यह बन जाती है आपकी ब्लाक कॉफी ध्यान रखें कोई स्पेसिफिक लिमिट नहीं होती वाटर एड़ करने की अपने टेस्ट प्रेफरेंस के हिसाब से वाटर एड़ कर सकते हैं एस्प्रेसो में तो मेक इट अमेरिकानो अगर एस्प्रेसो शॉर्ट में वाटर की जगे होट मिल्क आड़ कर दिया जाए तो वो बन जाती है फ्लाट वाइड कॉफी यहां इमेज के थुरू आप समझ सकते हैं कि 60 ml एस्प्रेसो शॉर्ट गिवन है और उसमें 120 ml मिल्क आड़ कर दिया तो वो बन गई फ्लाट वाइड कॉफी कैपचीनो अगर एस्प्रेसो शॉर्ट में होट मिल्क के साथ थोड़ा मिल्क फोम आड़ कर दिया जाए तो वो बन जाती है कैपचीनो Cappuccino already strong coffee होती है बट अगर आप एक extra strong coffee lover है तो आप extra espresso shot add करवा सकते हैं Cappuccino में Latte Latte भी milk coffee होती है Cappuccino की तरह यह थोड़ी light and creamy coffee होती है Latte और Cappuccino में milk and coffee की quantities के ratio का difference होता है Suppose 2 cups है 100-100 ml के First में espresso shot है 25 ml, milk है 50 ml And milk foam है 25 ml, तो वो बन जाती है latte और second cup में espresso shot, milk and milk foam की equal quantities है That is 33 ml each, तो वो बन जाती है Cappuccino Mocha, mocha is nothing but latte with some chocolate अगर latte में ही थोड़ी chocolate आड़ कर दी जाए तो वो बन जाती है mocha तो यह थी guys basic coffees जो हर coffee shop में available होती है इन्ही coffees में आप different toppings भी आड़ करवा सकते हैं जैसे की caramel, अगर आप caramel आड़ करवाएं mocha में तो वो आपकी caramel mocha coffee बन जाएगी Similarly, अगर latte में ice अड़ कर दी जाए तो उसका नाम हो जाता है ice latte तो अगली बार आप coffee shop में जाएं और आपको menu में इस तरह की coffees दिखें तो I hope आप अपने taste preferences के हिसाब से अपने लिए एक perfect coffee order कर पाएंगे So that's all for now, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो Then please do like, share and subscribe This is Aastha signing off, thank you